हम्म? पानी बोल दो उसको एक बार। हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? सभी को नमस्कार, राम राम और बहुत सारा प्यार। मैं priya chaudhary आपका स्वागत करती हूँ wifistudy में, जो कि पार्ट है Unacademy का। कैसे हो भाई सभी के सब? कैसे हो सभी? तो फिर मैं बोलोगे सांस क्यों चढ़ रहा है, तो फिर वो ये चौथी मंजिल से उतर के चौथी मंजिल पे भाग के चढ़ना पड़ता है क्योंकि आपकी क्लासेस होती है। कैसे हो भाई सभी? बढ़िया, एकदम मस्त। ये good morning, good morning, very good morning. कैसे हो सभी के सभी? तो आइए सेशन की शुरुआत करते हैं। और जैसे कि आप सभी देख पा रहे हैं कि यहाँ पे कुछ बहुत ही प्यारी सी चीज़ लिखी हुई है। कहते हैं मैम क्या कुछ फ्री जैसा लिखा हुआ है, मेरे को तो कुछ फ्री जैसा दिखाई दे रहा है। ठीक है, कहते हैं कैसा दिखाई दे रहा है? देखो फ्री दिखाई दे रहा है। फ्री के आगे क्या लिखा हुआ है? फ्री के आगे लिखा हुआ है स्पेशल क्लासेस। फ्री के आगे लिखा हुआ है स्पेशल क्लासेस। तो स्पेशल क्लासेस फ्री के आगे लिखा हुआ है। अब ये स्पेशल क्लासेस किस चीज की लिखी हुई है? ये स्पेशल क्लासेस लिखी हुई है railway की, ठीक है। और वो कितने बजे लिखी हुई है? दस बजे लिखी हुई है। और ये जो टेस्ट है ये क्या है? All over India mock test है। अभी जो ऑल ओवर इंडिया एक railway का मॉक टेस्ट हो रहा है वो कहाँ पे हो रहा है बच्चों? वो हो रहा है आपका, अगर मैं बात करूं railway का Unacademy पे। कहाँ हो रहा है? Unacademy पे आपका पूरा का पूरा एक मॉक टेस्ट होता है जो होता है रात के दस बजे। यस मनु जी, एमपी पुलिस के लिए भी है, सभी एग्जाम्स के लिए। दूसरी बात है, एक फ्री क्लास और है। ये जो फ्री क्लास है ये है एसएससी की, ठीक है। क्या है? स्पेशल क्लास है। कहाँ है? Unacademy पे है। कब कब है मैम? तीन टाइम है। जो बच्चे रात के दस बजे मॉक टेस्ट नहीं दे सकते वो एसएससी कैटेगरी में पांच बजे science का मॉक टेस्ट दे सकते हैं, ठीक है। और आज सुबह मैंने थोड़ा बहुत करंट अफेयर के बारे में बताया है। रोज सुबह आठ बजे करंट अफेयर, ठीक है, और नौ बजे पॉलिटी की क्लास। अब मैम हमारे पास में इतना डाटा नहीं है, इतना टाइम नहीं है, ठीक है। तो ये मैं थोड़ा ना कह रही हूँ कि सारी क्लास करनी है। जिसको रात के दस बजे मॉक टेस्ट देना है वो railway कैटेगरी में दे ले, और जिसको पांच बजे मॉक टेस्ट देना है वो एसएससी कैटेगरी में दे ले। जिसका पॉलिटी अच्छा नहीं है वो नौ बजे आ जाओ, और करंट अफेयर की क्लास में सुबह आठ बजे तो सारे ही आओ।
और ये सारी चीजें आप लोगों को मिलेगी Unacademy पे, फ्री है, कुछ पैसा नहीं देना, कुछ नहीं देना, बस एक काम करना पड़ेगा, और काम तो करना पड़ता है, चाहे फ्री हो चाहे पेड हो, ठीक है। आपको priya chaudhary मेरा नाम है, आपको मुझे फॉलो करना पड़ेगा। फॉलो करने के बाद आप मुझे मैसेज कर सकते हो। फॉलो करने के बाद आप मेरी सारी स्पेशल क्लासेस सी ऑल में जाके देख सकते हो। और यहाँ भली बातें देख रहे हो, जनरल अवेयरनेस एसएससी कैटेगरी में आज मैंने पढ़ाया था करंट अफेयर 18 जनवरी 2021 का और 2020 का बैकअप हम कैसे करेंगे वो मैंने बताया वहां पे। तो आइए सेशन की शुरुआत करते हैं। फॉलो करोगे Unacademy पे, पूरा नाम है priya chaudhary। इसके लिए Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी पहले, और उसके बाद में क्या होता है, एक कोड मांगेगा। जब आप पहली बार Unacademy चला रहे होंगे तो प्रिया जीरो एट लगा देना। प्लस बैच खरीदना है, उससे पहले ट्रायल लेना है तो भी यही कोड लगा देना, और मन बने कि भाई खरीदना ही खरीदना है तो टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए भी यही कोड लगा देना। हर जगह यही कोड। लोकेश मीना छोटी मैडम बहुत अच्छी है अब, अब उसकी ताब-, जो तबीयत है वो काफ़ी अच्छी है, काफ़ी ठीक हो चुकी है, इसलिए मैं आपकी क्लासेस अब रेगुलर ले रही हूँ, ठीक है। कोई बात नहीं पंकज, आप बारह बजे आ जाओ, ठीक है, और एक मॉक टेस्ट दे लो, बहुत है, कुछ नहीं करना, ठीक है। science की कोई इतनी क्लासेस नहीं है। बारह बजे आपका पूरा का पूरा एक फाउंडेशन चल रहा है, मॉक टेस्ट चल रहा है, और शाम के छह बजे भी चल रही है आपकी क्लासेस। इसके लिए आप रिवीजन कीजिए। रिवीजन के लिए पीडीएफ आपको लिंक प्रोवाइड करवा दिया जाता है। हमने पिछली क्लास जो थी वो मैराथन की ली थी और क्लास को शुरू करते हैं। देखिए पिछली क्लास हमने ली थी मैराथन की, किसकी ली थी बेटा? मैराथन की क्लास ली थी। अब मैराथन में हमने थर्टी फोर, तो क्या कहते हैं, लगभग इकतीस बत्तीस क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिए थे। उससे आगे के क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाना शुरू करना है। तो आइए सबसे पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। गुड नून। सबसे पहले क्वेश्चन में लिखा गया है कि अगर कोई श्रव्य ध्वनि है, अगर कोई ऑडिबल साउंड है, कौन सी? जिसे इंसान सुन सकता है, क्योंकि जानवर तो जानवर पशु पक्षी तो सारे सुन सकते हैं, ठीक है। जिसे इंसान सुन सकता है वो जो ऑडिबल साउंड होती है वो जब वाइब्रेट करती है, जब कंपन करती है, जैसे मैं इसको ऐसे करूं, ठीक है, जैसे मैंने ऐसे करके ताली बजाई, तो अब इसने वाइब्रेशन पैदा की होगी, कंपन पैदा की होगी। अब ये जो कंपन होती है ये कितने सेकंड तक पैदा होती है ये आप लोगों से पूछा गया है, कितना वाइब्रेशन होता है कितने टाइम तक, ठीक है। तो एक वाइब्रेशन होता है, कंपन होती है किसकी? ऑडिबल ध्वनि की, श्रव्य ध्वनि की, वो कितनी देर तक होती है? जीरो पॉइंट दो सेकंड, जीरो पॉइंट तीन सेकंड, जीरो पॉइंट जीरो पांच सेकंड या जीरो पॉइंट जीरो चार सेकंड। जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए।
गौरव ने बोला, लोकेश ने बोला सबसे पहले, और शशि ने आंसर दिया। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बेहतरीन आंसर। और आपको सारी पीडीएफ मिल गई है, यानी इससे पहले अगर मैं आप लोगों को बोलूं, ठीक है, क्वेश्चन नंबर एक से लेके क्वेश्चन नंबर 33 क्वेश्चन तक का पीडीएफ मैराथन में ही अटैच हो चुका है और टेलीग्राम चैनल पे भी मैंने भेज दिया। अब उससे आगे के क्वेश्चन मैं करवा रही हूँ, जो मुझे 2000 क्वेश्चन करवाने थे वो मैं मॉक टेस्ट में आगे करवा रही हूँ। बच्चों इसका राइट आंसर जो है, बच्चों ने बोला ए, बच्चों ने बोला ये, बच्चों ने बोला ये, ना तो ये आंसर है, ना ये आंसर है, ना ये आंसर है। इसका राइट आंसर है सी, 0.05 सेकंड। कितना है बच्चों? 0.05 सेकंड का जो समय होता है वो लगता है किसी भी जो वाइब्रेशन को, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। जैसे मैंने ताली बजाई तो ये जो ताली होगी कितनी देर तक कंपन पैदा की होगी? 0.05 second. NTPC group D, CGL, CHSL, IB, EPFO सारे एग्जाम्स के लिए ये आपका मॉक टेस्ट है, देख सकते हो। अगले क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है कि जो सेरिब्रम होता है, सॉरी यहां पे लिखा हुआ है सेरिबेलम, सेरिब्रम नहीं, दोनों अलग अलग चीजें होती है। सेरिबेलम जो होता है उसका कार्य क्या होता है, ठीक है, आपको बता दें मस्कुलर कोऑर्डिनेशन, पेशीय संकुचन, या मेमोरी का काम होता है, स्मृति का काम होता है, या गंध सूंघने का काम होता है, या उसका स्पीच बोलने का काम होता है। तो सेरिबेलम का काम क्या होता है? और रोजमर्रा के कार्यों में आप इसका इस्तेमाल, इस चीज का, इस दिमाग के हिस्से का इस्तेमाल भी करते हो। जय हिंद भाई, जय हिंद, जल्दी से बताइए। लोकेश ने बोला ये मेमोरी के लिए होता है, ठीक है, तो आप वही बात पे कंफ्यूज हो गए। इसका राइट आंसर जो है बच्चों, इसका राइट आंसर ए है, मस्कुलर कोऑर्डिनेशन। जिन बच्चों ने इसका आंसर मेमोरी दिया है तो आपको बता दूं कि स्मृति का काम, मेमोरी का काम जो होता है वो सेरिब्रम का होता है। सेरिब्रम, सेरिब्रम होता है अर्ध मस्तिष्क का हिस्सा। किसका? अर्ध मस्तिष्क का हिस्सा। आगे वाले मस्तिष्क में आपकी जितनी भी मेमोरी होती है वो होती है, फोर ब्रेन का हिस्सा होता है, ठीक है। और आप लोगों से पूछा गया है सेरिब्रम नहीं, सेरिबैलम पूछा गया है। और सेरिबैलम जो होता है बच्चों वो आपका पश्च मस्तिष्क होता है, पश्च मस्तिष्क, ठीक है। क्या होता है? पश्च मस्तिष्क का हिस्सा होता है। इसको हम लोग बोलते हैं हिंड ब्रेन। क्या बोलते हैं? पीछे वाला दिमाग, हिंड ब्रेन। यही नाना पाटेकर का छोटा दिमाग होता है, इसको हम लोग छोटे दिमाग के नाम से जानते हैं, छोटे दिमाग के नाम से जानते हैं। इसको हम लोग लिटिल ब्रेन बोलते हैं। बच्चों क्या बोलते हैं हम लोग इसको? लिटिल ब्रेन बोलते हैं, लिटिल ब्रेन। नाना पाटेकर का छोटा दिमाग यही होता है। और ये मांसपेशी संकुचन के लिए होता है। आप, मैं अभी हाथ ऐसे कर रही हूँ बच्चों, ऐसे होता है, फलाना होता है, ढिमकाना होता है, इस चीज के लिए होता है। गलत तो होना ही था।
ठीक है, दूसरी बात मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर कभी भी कोई शराबी, अगर कभी भी कोई शराबी, ठीक है, शराबी अगर कभी भी कोई शराब पी ले, अगर कोई अल्कोहलिक पर्सन क्या पी ले, शराब पी ले, तो उसका ये वाला दिमाग काम नहीं करता, काम नहीं करता। क्यों नहीं करता? क्योंकि जब भी कोई इंसान शराब पी लेता है तो उसका सेरिबेलम यानी पीछे वाला दिमाग काम नहीं करता, तो उसका मस्कुलर कोऑर्डिनेशन, पेशी समन्वय सही नहीं होता, इसलिए वो ढंग से सीधा नहीं चल पाता और जिस तरफ गिरा रह जाता है तो उस तरफ ही गिरा रह जाता है। ठीक है, तो इतनी बात मेरे हिसाब से समझ में आ गई होगी। ये क्वेश्चन सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा। पंकज, पीडीएफ तो क्लास के बाद ही दी जाएगी, आप बार-बार, अ, कमेंट कर लो उससे कोई फायदा नहीं है, सुनवाई जो होगी वो क्लास के बाद में होगी। जय हिंद भाई, जय हिंद। सेशन को जितना हो सके उतना ज्यादा शेयर करें। अगले क्वेश्चन में आप लोगों से क्या पूछा जाता है ये मैं भी आपको बता देती हूँ, और यहाँ पे मैं बता देती हूँ, ये वाला जो दिमाग होता है ना, ये वाला, ये, ये वाला यहाँ, ये, ये आपका सेरिबेलम होता है। अगर आपको सेरिब्रम और सेरिबेलम में कंफ्यूजन है ना, तो सेरिब्रम यानी हमें भ्रम है कि हम आगे हैं, आगे वाला दिमाग सेरिब्रम होता है, ये वाला पीछे वाला होता है बेलम। ठीक, क्लियर है? तो देखो किसी चीज की सुनवाई तो तभी होती है कि किसी को ये कह लो ये बात है, ये बात है, ये बात है, अब वो उस बात की सुनवाई तो तभी करेगा ना जब उसका टाइम आएगा। आप लोगों से पूछा गया है जो पेरिस्कोप होता है वो किस प्रिंसिपल पे, ठीक है, किस चीज, किस सिद्धांत पे आधारित है। दो अवतल दर्पण, two concave mirror, two convex mirror, ठीक है, दो उत्तल दर्पण या दो प्लेन मिरर, या फिर एक कनकेव होता है और एक प्लेन होता है, एक अवतल होता है, एक समतल होता है। तो पेरिस्कोप की बात की जा रही है, ठीक है। हाँ अच्छा, आई और नोज वाला जो होगा वो फिर हमारा हो जाएगा मिड ब्रेन वाला, और फिर इसमें मेड्यूला ओबेलोगाटा भी आ जाएगा, ठीक है। पेरिस्कोप कैसा होता है? पेरिस्कोप ऐसा होता है, ठीक है, पेरिस्कोप ऐसा होता है, ये एक यहाँ पे दर्पण होता है, एक यहाँ पे दर्पण होता है, ऐसा होता है पेरिस्कोप। थोड़ा सा लंबा होता है, मैंने छोटा बता दिया, ठीक है, थोड़ा सा ये हिस्सा थोड़ा लंबा होता है इसका, ठीक है, ये छोटा सा होता है बिल्कुल, ये होता है पेरिस्कोप। ये ज्यादातर सोनार जो लोग इस्तेमाल करते हैं, सोनार उसमें इस्तेमाल होता है, सोनार में इस्तेमाल होता है ज्यादातर, सोनार में इस्तेमाल होता है ज्यादातर। तो यहाँ पे एक दर्पण होता है, यहाँ इस हिस्से में, और यहाँ पे एक दर्पण होता है। वो कौन सा दर्पण होता है जल्दी से बताइए। हाँ, सबमरीन में इस्तेमाल होता है, बिल्कुल। कहाँ इस्तेमाल होता है? सबमरीन्स में।
सोनार बोल रहे हो, सबमरीन्स में इस्तेमाल होता है, पनडुब्बियों में इस्तेमाल होता है। रिंकू rrb group D की तैयारी करवा रही हूँ, अभी बता देती हूँ। इसका राइट आंसर है, बच्चों ने बोला दो कॉन्वेक्स मिरर, इसका गलत है आंसर, ठीक है। दो कॉन्वेक्स मिरर बिल्कुल गलत है, इसका है टू प्लेन मिरर, ठीक है। अब जो पेरिस्कोप होता है, अब जो पेरिस्कोप होता है उसमें दो प्लेन मिरर का इस्तेमाल किया जाता है। हाँ जी हाँ, जिन बच्चों ने बी आंसर दिया उन्हें भी मैं बता देती हूँ, रुक जाओ, बी आंसर वालों को भी बता देती हूँ। जिन बच्चों ने ये आंसर दिया है, ये आंसर बिल्कुल गलत है। इसका आंसर कहाँ होगा? इसका आंसर होगा जो आपका ये साइड मिरर होता है, ठीक है, इसको बोलते हैं हम लोग रियर व्यू मिरर, ठीक है, वाहन वाला दर्पण होता है ये, वाहन, वाहन वाला दर्पण, ठीक है। तो इसका राइट, राइट आंसर है टू प्लेन मिरर, दो समतल दर्पण। क्लियर है? अब आगे इसका आंसर सी है। और उन बच्चों के लिए जो ये कहते हैं कि मैम आप ग्रुप डी की तैयारी नहीं करवा रहे हो, तो देखो यहाँ लिखा हुआ है ग्रुप डी, और ntpc के लिए तो स्पेशल है, सीजीएल, सीएचएसएल, सीपीओ, आईबी, ईपीएफओ के लिए तो है ही है, ठीक है। यार एक बार सेशन को शेयर कर दो, एक बार सेशन को शेयर कर दो बड़े जबरदस्त तरीके से, और सेशन को एक बार लाइक कर दो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में ये कहा गया है एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, ठीक है, एक संगीत यंत्र होता है जिसको हम बोलते हैं बांसुरी, ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, बांसुरी। ये वो बांसुरी है जो कन्हैया वाली बांसुरी होती है। तो इसमें पूछा गया है जो कन्हैया की बांसुरी होती है उसके अंदर ध्वनि जो होती है, उसके अंदर जो साउंड होती है वो कहाँ से उत्पन्न होती है? तो मेम्ब्रेन से, कोई झिल्ली होती है, उसकी स्ट्रिंग से, या वायु स्तंभ से, ये क्वेश्चन मैं करवा चुकी हूं, या खोखले पाइप से। जल्दी से बताइए कहां से पैदा होती है। लक्ष्य जी सबके लिए है, ठीक है। हाँ, आपरा या बहुत सारे बच्चों ने आंसर बिल्कुल सही दिया। देखो ना तो इसका आंसर कभी ये हो सकता, ना इसका आंसर कभी ये हो सकता, ना तो इसका आंसर कभी ये हो सकता, ना इसका आंसर कभी ये हो सकता। क्यों? क्योंकि अगर मैं बांसुरी की बात करूं, अगर मैं कन्हैया लाल की, अगर मैं कन्हैया लाल की बांसुरी की बात करूं, तो जो कन्हैया लाल की बांसुरी होती है उसमें छोटे-छोटे कॉलम होते हैं। क्या होते हैं? छोटे-छोटे कॉलम होते हैं। क्या होते हैं बच्चों? छोटे-छोटे कॉलम होते हैं, ठीक है। अब ये छोटे-छोटे कॉलम होते हैं और एक यहाँ पे एक ऐसे वो होती है हवा भरने की, ठीक है। अब ये जो छोटे-छोटे कॉलम होते हैं इसमें से हवा पास होती है, तब जाके एक ध्वनि पैदा होती है, ठीक है। अगर आप खाली कि अगर आपको खराब अच्छे बीजों को और खराब बीजों को अलग करना हो तो कैसे करोगे? दोनों को अलग करना हो तो आप लोग दोनों को कैसे अलग करोगे? मुझे सिर्फ एक जवाब दीजिए। अगर आपको separation of good seeds from bad seed is done by, अच्छे बीजों को अलग करना हो तो आप लोग क्या करोगे? हाथ से उठाओगे उसको, या उसको सूप कर, सूप के द्वारा करोगे, या उसको सोक करोगे, एक कंटेनर में भिगोगे, या उनमें से कोई नहीं? खराब बीज को अच्छे बीज से अलग करना हो तो क्या करोगे?
ठीक है, कभी कभी हो जाता है बफरिंग। अरे भाई सोनम बेवफा मत बना करो, एक बार सेशन को लाइक जरूर कर दिया करो। Perfect answer is C, soaking in a container. एक कंटेनर में हम उस चीज को क्या कर लेंगे बच्चों, सोक कर लेंगे। आप सभी को पता है कि जो हमारी माएँ होती है वो क्या करती है, चना हो दाल हो कुछ भी हो, पहले किसी चीज को भिगो लेती है। भिगोने के बाद क्या होता है, जो खराब बीज होते हैं जो है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में आप लोगों से कहा जाता है the image of an eye last on the retina of our eye for. किसी वस्तु की छवि हमारी आंख के रेटिना पर रहती है, यानी आप सभी को पता है। अगला क्वेश्चन है, आप सभी को पता है कि इमेज फॉर्मेशन कहाँ होता है। अगर कोई ये कहे, अगर कोई ये कहे कि जो इमेज होता है, ठीक है, अगर ये कोई कहे कि वस्तु की जो छवि होती है वो कहाँ बनती है, ठीक है, वो कहाँ बनती है, वो कहाँ बनती है, तो आप लोग कहोगे कहाँ बनती है बेटा, तो आप लोग कहोगे रेटिना पे। तो वस्तु की इमेज जो है वो कहाँ बनती है बेटा, तो आप बोलोगे रेटिना पे बनती है। कहाँ बनती है, रेटिना पे बनती है। फिर अगर आप लोगों से कहे कि ये जो इमेज रेटिना पे बनती है ये कितनी देर तक रहती है, लास्ट ऑन रेटिना, किसी वस्तु की छवि हमारी आंख पर रेटिना पे रहती है, तो वह कितने समय तक रेटिना पे रहती है, आप लोगों से ये पूछा गया है। एक बटा सोलह सेकंड बच्चों ने जवाब दिया और ये बच्चों का बहुत ही बेहतरीन जवाब है, एक बटा सोलह सेकंड, बहुत ही अच्छा जवाब है, एक बटा सोलह सेकंड इसका राइट आंसर है। एक बटा सोलह सेकंड रेटिना पे रहती है, कितने देर तक, एक बटा सोलह सेकंड तक। क्लियर? चलिए क्लियर है। अच्छा, एक बच्चों ने हरि कृष्णा ने कहा कि मैम 39 नंबर क्वेश्चन रिपीट कर दो, ठीक है, तो मुझे ऐसा नहीं, 8 सेकंड गलत है दृष्टि, ठीक है, 8 सेकंड गलत है, एक बटा सोलह सेकंड तक रहती है। मुझे लगता है कि 39 नंबर क्वेश्चन आप लोगों का रह गया था, किसकी वजह से, ये देखिए। अच्छा 39 नंबर क्वेश्चन, वो उसमें कुछ मिस्टेक है 39 वाले में, इसलिए नहीं करवा रही हूँ, 40 क्वेश्चन इसलिए करवा रही हूँ। अगले क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है कि अगर हमें किसी भी मेटल को, किसी भी धातु को अगर हमें प्योर करना है, शुद्ध करना है, ठीक है, तो हम लोग इलेक्ट्रोलिसिस का कौन सा मेथड, ठीक है, क्या विधि उपयोग करेंगे ताकि हमारा कोई भी धातु जो हो सके शुद्ध हो सके, ठीक है। जल्दी से बताइए कौन सा मेथड यूज करेंगे। इलेक्ट्रोलाइसिस जो होता है बच्चों, दोबारा से सुन लो, इलेक्ट्रोलाइसिस जो होता है वो इम्प्योर मेटल को रिफाइन करने के लिए होता है, शुद्ध करने के लिए होता है, अशुद्ध धातु को शुद्ध करने के लिए होता है। तो इलेक्ट्रोलाइसिस का कौन सा प्रोसेस अपनाएंगे, इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रो रिफाइनिंग, इलेक्ट्रोप्लेटिंग या इलेक्ट्रिफिकेशन, विद्युतीकरण, जल्दी से बताइए।
अपर्णा ने आंसर दिया, विकास ने आंसर दिया, सभी ने आंसर दिया। क्या बात है, आज तो बहुत ही बेहतरीन स्टूडेंट्स के जवाब आ रहे हैं। इसको बोलते हैं हम लोग बच्चों इलेक्ट्रो रिफाइनिंग। क्या बोलते हैं मेरे बच्चों? इसको बोलते हैं हम लोग इलेक्ट्रो रिफाइनिंग। तो इलेक्ट्रोलिसिस जो होता है वो किया जाता है इलेक्ट्रो रिफाइनिंग करने के लिए इम्प्योर मेटल्स का। आ, गोविंद इसके बारे में कोई कुछ नहीं जवाब दे सकता कि चंडीगढ़ जोन वालों का कब होगा, अपनी मर्जी से अपने हिसाब से वो दे रहे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है। अब मैं इस क्वेश्चन को पीओपी को बहुत बार रिपीट कर चुकी हूं, इस पीओपी वाले क्वेश्चन को मैं बहुत बार रिपीट कर चुकी हूं, ठीक है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला क्या होता है, जल्दी से बताइए, प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला क्या होता है। बहुत बार रिपीट कर चुकी हूं, रिपीट। जल्दी से सेशन को लाइक करें और लाइक के साथ शेयर करें। सोनम बेवफा मत बनो। 173 लाइक है, 300 प्लस स्टूडेंट मुझे अभी देख रहे हैं, 300 नहीं 400 प्लस स्टूडेंट देख रहे हैं। मेरी रोज 12 बजे क्लासेस होती है, मेरी रोज 12 बजे क्लासेस होती है। जल्दी से बताओ, 300 प्लस कह रही हूँ, 400 प्लस स्टूडेंट देख रहे हैं। अरे सोनम बेवफा मत बनो, पहले इस सेशन को लाइक करो बढ़िया से। आरपीएससी के लिए बिल्कुल यही क्लास है, यही करिए। धीरज पाल ने बोला C A S O four half H two O, बिल्कुल सही। अब इस हिसाब से तो अगर मैं चार ऑप्शन देखूं तो ये आंसर बिल्कुल सही है। अगर मैं चार ऑप्शन देखूं तो ये आंसर बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि आपने पीओपी का फॉर्मूला पढ़ा है सी ए एस ओ फोर, ठीक है, हाफ एच टू ओ। या तो इसका फॉर्मूला ये लिख लो, ठीक है, या इसका फॉर्मूला आप ये भी लिख सकते हो twice of C A S O four H two O, ठीक है। और ये वाला जो फॉर्मूला होता है, ये जो आप देख रहे हो, ये वाला फॉर्मूला आपका होता है जिप्सम का, ठीक है। ये है आपका पीओपी का और ये है आपका जिप्सम का फॉर्मूला। किसका फॉर्मूला? जिप्सम का फॉर्मूला। अगर आप लोगों से कहे कि पीओपी किससे बनता है तो आप बोलोगे जिप्सम से, ठीक है, जिप्सम से क्या बनता है? जिप्सम से पीओपी बनता है, पीओपी बनता है, ठीक है, जिप्सम से पीओपी बनता है। कैसे बनता है मैम? तो ये देखिए C A S O four twice of H two O से क्या बनता है, क्या बनता है, ये बनता है, ठीक है, क्या बनता है, ये बनता है C A S O four half H two O. इसको क्या किया जाता है? जिप्सम को हीट किया जाता है बच्चों, ठीक है। चलिए बिल्कुल सही। या तो आप इसको ये लिख सकते हो जो ऑप्शन नंबर बी में है, या आप इसको ये भी लिख सकते हो, इसको याद रखना, ठीक है। तो जिप्सम से क्या बनता है? पीओपी बनता है। इनके फॉर्मूले सेम होते हैं, हाफ और एच टू को। मैम बाइक की हेडलाइट में कौन सा लेंस होता है? अनुपम, बाइक की हेडलाइट में लेंस नहीं होता, बाइक की हेडलाइट में मिरर होता है। और अभी बताया कि वाहन वाला मिरर जो होता है वो कॉन्वेक्स होता है, ठीक है। चलिए, कॉन्वेक्स जो होता है वो वाहन वाला होता है। चलिए उधर ठंड ज्यादा नहीं है बेटा, दिल्ली में कोहरा ज्यादा है। अब वही वाली बात है कि मैं टोपी ना लगाऊं और क्या कहते हैं उसके बाद ठंड लग जाए, फिर मैं बोलूं बच्चों छुट्टी है मेरे को ठंड लग गई बुखार हो गया। इससे बेटर है कि <clears throat> precaution is better than cure बोलते हैं ना, सावधानी हटी दुर्घटना घटी। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है कि during the electrolysis the positively charge ion move toward. Electrolysis के दौरान धनात्मक रूप के आवेश आयनों की ओर बढ़ते हैं। अभी आपको बताया था कि जब किसी भी धातु को, ध्यान से सुनो, अभी आपको बताया था कि इलेक्ट्रोलिसिस कब किया जाता है, किसी भी धातु को प्योर किया जाता है, धातु को शुद्ध करने के लिए इलेक्ट्रोलिसिस का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, किसी भी मेटल को क्या करने के लिए, प्योर करने के लिए इलेक्ट्रोलिसिस का मेथड किया जाता है। इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि जो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है, अगर कहीं पे पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है तो वो मूव कर जाते हैं। ठीक है, और वो मूव किसकी तरफ कर जाते हैं, वो क्या होता है उसके दौरान उस रूप से क्या आयन जो होते हैं वो उस तरफ और बढ़ जाते हैं। क्या होता है, बढ़ जाते हैं। अब वो किसकी ओर बढ़ते हैं, एनोड की ओर, कैथोड की ओर, बैटरी की ओर, या जो वॉल का कंटेनर है उसकी ओर। जल्दी से बताइए, इलेक्ट्रोलिसिस के दौरान, ठीक है, ये क्या करते हैं, आयन जो होते हैं वो किसकी तरफ बढ़ जाते हैं, पॉजिटिव चार्ज आयन बढ़ जाते हैं किसी की ओर। राजीव यादव, पहली बात तो बेटा हम क्वेश्चन समझा रहे हैं, अब आप बीच में कोई टॉपिक ले आओ कि मैम फलानी चीज समझा दो, एक्सोथर्मिक समझा दो, तो इनके लिए पर्टिकुलर टॉपिक समझाए जाते हैं। ऑब्वियसली प्रमोद सैनी ने बोला कि कोई भी पॉजिटिव चीज जो होगी वो नेगेटिव की तरफ जाएगी। ठीक है, कोई भी पॉजिटिव चीज जो होगी वो किसकी तरफ जाएगी बच्चों, वो नेगेटिव की तरफ जाएगी। तो पॉजिटिव चीज यानी एनोड पे से कोई भी कैथोड की तरफ जाएगा, इसलिए इसका राइट आंसर कैथोड है। ठीक है, एनोड पॉजिटिव वाला जो हिस्सा होगा वो एनोड होगा और एनोड की तरफ से कैथोड की तरफ जाएगी, एनोड की तरफ से कैथोड की तरफ जाएगी, तो इसलिए इसका राइट आंसर होगा कैथोड। ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा कैथोड। जो रॉड होती है बच्चों, एक रॉड होती है, जैसे ये रॉड है सपोज करो, ठीक है, ये रॉड है, जिस रॉड पे पॉजिटिव चार्ज होता है उसे बोलते हैं हम लोग एनोड। ठीक है, और जो नेगेटिव चार्ज होता है उसे बोलते हैं कैथोड। एनोड पॉजिटिव होता है, कैथोड नेगेटिव होता है। इस तरह से एनायन नेगेटिव होता है, कैटायन पॉजिटिव होता है। कभी एनायन और कैटायन और कैथोड और एनोड को मिक्स कर दो तो दिक्कत हो जाएगी। चलिए, तो केमिकल रिएक्शन में एक्सोथर्मिक रिएक्शन और एंडोथर्मिक रिएक्शन समझाई जाती है, लेकिन मैं एक छोटे से रूप में आप लोगों को ये बोल सकती हूँ कि एनोड, सॉरी, उसे एक्सो का मतलब होता है किसी चीज का बाहर निकालना, मतलब ऊष्मा का बाहर निकालना, उसमें हीट बाहर निकलती है, ज्यादातर हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है। आ, पंकज, आरपीएससी कैटेगरी में मेरा बैच नहीं है, लेकिन आप एसएससी कैटेगरी में science पढ़ सकते हो।
ठीक है, चलिए जोक ऑफ द डे। एक बच्चे ने बोला मैम आप कनाडा से कब वापस आए? Joke of the day. The force responsible for wear and tear of our shoes. हमारे जूते पहनते टाइम जो घिस जाते हैं, घिस पिस जाते हैं, हमारे पिता क्या कहते हैं, आपने कभी अपने बचपन में सुना, सुना होगा कि ये एक्सपीरियंस ऐसे नहीं आया, ये जो तुम्हारे ऊपर शर्ट आई है, ये जो कॉपी तुम्हारे हाथ में है, ये जो पेन तुम्हारे हाथ में है, ये जो फोन तुम्हारे हाथ में है, तुम्हारे पिताजी ने बहुत बार कहा होगा कि जूतियां घिस जाती है ये सब कमाने में। तो अगर science के रूप में मैं बोलूं कि एलेक्सा या गूगल जूतियां घिसने का मतलब क्या होता है, तो वो ये थोड़ा ना कहेगी एलेक्सा कि जूतियां घिसने का मतलब होता है कि एक्सपीरियंस, मेहनत नहीं। जूतियां घिसने का मतलब होता है फ्रिक्शन। ठीक है, चलो जॉब लगेगी कलकत्ता का मिठाई खिलाऊंगा, इसको बोलते हैं बच्चों फ्रिक्शन, फ्रिक्शन फोर्स, इसको बोलते हैं घर्षण बल। बच्चों घर्षण बल में क्या होता है, अगर मैं जूते की बात करूं तो ये आपकी सड़क है, ठीक है, ये आपकी सड़क है और ये जूता है, तो इस जूते के बीच में और इस सड़क के बीच में एक घर्षण बल पैदा होता है। घर्षण क्या होता है, किसी भी दो सतहों के बीच में लगने वाला बल, किसी भी दो सतहों के बीच में, दो सतह, कोई भी दो सतह है उसके आपस में बीच में लगने वाला बल जो होता है, उसके बीच में लगने वाला बल जो होता है, ठीक है, मिड में लगने वाला जो बल होता है वो होता है फ्रिक्शन। लेकिन वो चीज मूविंग होनी चाहिए। जैसे मैं, जैसे आप क्या करते हो, ध्यान से सुनो, आप क्या करते हो, ठीक है, आप क्या करते हो, ठंड लग रही है तो क्या करोगे, ऐसे करोगे। ये क्या है, ये सरफेस है, ये सरफेस है, ये सतह है, ये सतह है, और जब ये सतह आपस में आप ऐसे करोगे ना तो ये फ्रिक्शन पैदा हो रहा है और फ्रिक्शन की वजह से ऊष्मा पैदा हो रही है, इसी को बोलते हैं घर्षण। जब भी कभी आप इसको ऐसे करो तो समझो घर्षण पैदा हो रहा है। ठीक है, चलिए, नहीं एट पी एम वाली क्लास, अच्छा पंकज समझ गए मैं। <laughs> अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, ठीक है, अगले क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है कि बच्चों आप राजस्थान के जितने भी बच्चे हैं वो इस जवाब को बहुत अच्छे से दे पाएंगे। जो वर्षा का जल होता है उसका जो संचयन होता है वह किसकी मदद के लिए होता है? Rain water harvesting is help. तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग किस चीज में मदद करता है? राहुल शर्मा, मैं चाहूंगी कि आपका एग्जाम बहुत अच्छा हो, बेस्ट विशेस मेरी तरफ से आपके लिए। चलिए, अच्छा, प्रीतम ने बोला मैम ये हाथ क्यों नहीं घिस जाते, जूते क्यों घिस जाते हैं? मैं आपको बताती हूँ, हाथ घिसते ही नहीं है कभी, क्योंकि आप बार बार आप हाथ को ऐसे करोगे तो आपकी थोड़ी देर बाद हीट पैदा होने से खाल उतर जाएगी, लेकिन आप थोड़ा सा करते हो तो थोड़ा सा चलते ही जूते नहीं घिसते। ये भी बात याद रखिएगा, जब लार्ज अमाउंट ऑफ हीट पैदा होती है तब घिसते हैं, ठीक है। अब आप अपने हाथ को ऐसे करने लगो, ठीक है, आप एक घंटे तक अपने हाथ को ऐसे करो, आपकी खाल उतर जाएगी गर्मी की वजह से, ठीक है। हाँ, तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग बिल्कुल सही। जब राजस्थान में एक टाइम पे स्कैरिसिटी थी, पानी की कमी थी बहुत ज्यादा, तो लोगों ने क्या किया, रेन वाटर हार्वेस्टिंग की। और आज भी राजस्थान के बहुत सारी जगह में या जहां सूखा होता है बहुत सारी जगह में ये चीज की जाती है कि वर्षा जब भी होती है वो उस पानी को क्या कर लेते हैं, उस पानी को क्या कर लेते हैं, इकट्ठा कर देते हैं। क्या करते हैं, इकट्ठा कर लेते हैं, उसी को बोलते हैं हम लोग रेन वाटर हार्वेस्टिंग, ठीक है। इसको बोलते हैं हम लोग रेन वाटर हार्वेस्टिंग, ठीक है। राइट आंसर है कि ये टेबल में पानी को इंक्रीज करने के लिए होती है। अगर नहीं समझ में आ रहा तो मैं आपको बताती हूँ होता क्या है कि सपोज करो किसी के छत पे बारिश हुई, सपोज करो ये बादल है और किसी की छत पे बारिश हुई, तो उसने क्या किया, उसने अपनी छत को इस प्रकार से बनाया हुआ था कि ये जो बारिश का पानी है ये सारा किसी चीज के अंदर इकट्ठा हो जाए, और जब पानी इकट्ठा हो जाएगा तो जो वाटर की टेबल है उसके अंदर पानी का जो लेवल है, एक टेबल होते है जिसके अंदर ये देखा जाता है कि पानी का लेवल क्या है, तो स्तर बढ़ जाता है। पानी को बचाने का एक तरीका है। रेनफॉल में कभी भी वृद्धि नहीं होती, वर्षा में कभी वृद्धि नहीं होती, और फॉरेस्ट का तो कोई मतलब ही नहीं है, वनों का तो इसमें कोई मतलब ही नहीं है, पेड़ों की कटाई की बात की ही नहीं जा रही है, तो बात पानी की की जा रही है, या तो ऑप्शन ए होता है या बी होता है, इसका ऑप्शन बी है। हाँ, अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने। अगले क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है हमारे देश के अंदर, हमारे भारत के अंदर जैव विविधता के हॉटस्पॉट कितने हैं। ये एक जी के ना जी ए, ये स्टैटिक जी के का क्वेश्चन है कि नंबर ऑफ बायोडायवर्सिटी हमारे देश के अंदर कितनी बायोडायवर्सिटी है, बायोडायवर्सिटी है, कितने जैव विविधता है। तो आपका ये है जी स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है आपका, स्टैटिक जीके का एक क्वेश्चन जो कि science में आता है। जल्दी से बताइए, चार है, तीन है, पांच है या छह है? ठीक है। हरीश रावत मैम मेरा सिलेक्शन इंडियन आर्मी में हो गया, बहुत बहुत बधाई। ठीक है, हाँ जी। अरे यार सेशन को दबा के शेयर और लाइक करो, फटाफट से शेयर और लाइक करो यार, ऐसे नहीं बनेगी बात। इतने प्यारे क्वेश्चन, इतने नए क्वेश्चन, इतने छह क्वेश्चन। एक बच्चे ने बोला छह, एक बच्चे ने बोला चार, तो बच्चों इसका जो राइट आंसर है वो है फोर, इसका राइट आंसर है चार। तो लगभग कितने हैं, चार है। तो देखिए चार बायोडाइवर्सिटी के हॉटस्पॉट है, कहाँ है, हिमालय पे, कौन से वेस्टर्न घाट में, कहाँ कहाँ, ठीक है, इंडो बुर्मा रीजन में, ठीक है, संडलैंड में और निकोबार ग्राउंड में। तो लगभग चार स्पॉट जो है हमारे बायोडायवर्सिटी के हैं, इन चार जगह, एक, दो, ठीक है, तीन और चार, इन चार जगह है। क्लियर है? अब आगे बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है कि in the symbol of electric cell the longer line represent. ठीक है, कोई भी इलेक्ट्रिक सेल का सिंबल होगा तो उसमें जो एक लंबी सी लाइन होती है वो क्या बताती है? विद्युत सेल के प्रतीक में लंबी लाइन का प्रतिनिधित्व करते हैं सकारात्मक टर्मिनल, टर्मिनल, पॉजिटिव टर्मिनल या नकारात्मक टर्मिनल, नेगेटिव टर्मिनल या वायर या फिर करंट ऑफ फ्लो। ठीक है, मतलब direction of current of flow, वर्तमान प्रवाह की दिशा। जल्दी से बताइए, किसी भी सेल के अंदर एक लंबी सी लाइन होती है, वह क्या दर्शाती है, वह क्या बताती है? जल्दी से बताइए। देखो, आपको पढ़ाने वाले बहुत मिलेंगे, बहुत लोग होंगे जो आपको पढ़ा रहे होंगे, पर बात सिर्फ ये नहीं है। देखो, पढ़ा तो बहुत लोग रहे हैं और शायद बहुत ही अच्छे लोग पढ़ा रहे हैं, पर बात यह है कि जो भी टीचर आपको पढ़ा रहा है या जो भी कोई चीज आपको समझाई जा रही है, क्या उसको आपको दोबारा पढ़ने की जरूरत होती है? क्या आपको दोबारा पढ़ना पड़ेगा? भाई पढ़ो ऐसा कि एक बार दिमाग में बैठ जाए और कुछ नहीं। ठीक है, कतई जहर, बिल्कुल कतई जहर। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर है, देखो इसका जो राइट आंसर है, अगर यहाँ पे डायग्राम, इस वाले में डायग्राम नहीं है, इसका राइट आंसर है पॉजिटिव टर्मिनल। ठीक है, पॉजिटिव टर्मिनल क्या होती है, जो इलेक्ट्रिक सेल होता है उसमें जो लंबी लाइन होती है वो ये रिप्रेजेंट करती है, पॉजिटिव जो आपका टर्मिनल होता है वो रिप्रेजेंट करती है। इससे ये पता चलता है कि जो हमारा स्विच है वो ऑन है, और अगर ये टर्मिनल नेगेटिव रिप्रेजेंट करेगी तो इसका मतलब होता है हमारा स्विच जो है वो ऑफ है। तो किसी भी सेल के अंदर जो एक लाइन होती है वो क्या रिप्रेजेंट करती है, वो ये रिप्रेजेंट करती है कि हमारा जो स्विच है वो क्या है, ऑन है। तो पॉजिटिव टर्मिनल को एक लंबी सी लाइन रिप्रेजेंट करती है, जो एक लाइन होती है ये पॉजिटिव टर्मिनल को रिप्रेजेंट करती है। ठीक है, अभी डायग्राम नहीं है, डायग्राम होता तो शायद मैं आपको दिखा सकती थी। वैसे आप लोगों को लग रहा होगा डायरेक्शन ऑफ फ्लो। ठीक है, ठीक है, एक बच्चा बोल रहा है मैडम आज जहर लगने का राज क्या है? पहली बात तो सुबह सुबह भगवान का नाम लिया करो, वैसे तो दोपहर के बारह बज चुके हैं। दूसरी बात मैं बता रही हूँ यार, मास्टरों को तुम जहर बोलते हो समझ में नहीं आता, और मेरे जहर लगने का क्या राज है, मुझे देख के फिर तुम मरे क्यों नहीं? ठीक है, अरे यार सोच समझ के बात किया करो, टीचरों को मतलब क्या कतई जहर लग रहे हो, तुम्हारी गर्लफ्रेंड हूँ, ठीक है, तुम्हारी क्या हूं मैं, तुम्हारी एक टीचर हूं, और टीचर गुरु के बराबर होता है, गुरु का जो दर्जा होता है वो माँ बाप के बराबर होता है बेटा, ये हमेशा याद रखना। और मेरे मुंह से कभी तुम लोगों के लिए बेटा बच्चे के अलावा कभी अतिरिक्त कोई शब्द नहीं निकला। हे गाइस कैसे हो यार, लाइक कर दो दोस्तों, लाइक कर दो, नहीं। ठीक है, गुरु का मतलब गुरु होता है, ये हमेशा याद रखना।
ठीक है, वो कोई भी हो, गुरु का मतलब गुरु होता है। और एक बहुत आसान क्वेश्चन, जैसे मुझे काजू कतली बहुत पसंद है, ठीक है, तो इसमें ये कहा गया है कि जो मिठाई सजाने के लिए एक परत इस्तेमाल की जाती है जो स्वीटनेस देती है, ठीक है, एक स्वीटनर होती है, तो वो क्या परत होती है, सिल्वर की, एल्युमिनियम की, या तांबे की, या लोहे की? जल्दी से बताइए, थोड़ा सा सोच लिया करो, ठीक है, क्लियर है, बस गुरु है और क्या। चलो आ जाओ, इसका जो राइट आंसर है, बहुत सारे बच्चों ने बोला होगा सिल्वर, बिल्कुल राइट आंसर सिल्वर। तो बच्चों सिल्वर की परत चढ़ाई जाती है काजू कतली पे। काजू कतली जैसी जो मिठाई होती है, कोई और मिठाई होती है, तो चांदी की उन पे परत चढ़ाई जाती है। और सस्ती मिठाई पे, अगर कभी मिठाई सस्ती है, सस्ती मिठाई जो होती है या सस्ता अगर हलवाई है कोई, तो वो क्या करता है, वो एल्युमिनियम की परत चढ़ाता है। किसकी परत चढ़ाता है? एल्युमिनियम की, ठीक है। अगला, तो जैसे काजू कतली है, इसके ऊपर ये परत चढ़ी हुई है, तो अगर सस्ता मिठाई वाला होगा कोई तो वो क्या होता है, वो परत चढ़ाता है। तो मुझे गुरु माँ भी बोलते हो, अब बहुत सारे, जैसे आज भी बोला आप हमारी गुरु माँ हो, तो बहुत बच्चे बोलते हैं, ठीक है। अब ये थोड़ा है कि यार मैंने टोपी लगा ली, थोड़ा सा दिख दिख अच्छे रहे हैं, तो नहीं नहीं मैडम जहर है, गुरु माँ कैसे हो गई, समझ में नहीं आता। <laughs> गुरुजनों मेरे बच्चों समझ लो। अब अगला क्वेश्चन ये है कि जो फसल होती है, गन्ने की फसल, ठीक है, सॉरी, अरे यार तुम्हारे चक्कर में ना, अरे यार है यार कहने लग जाऊं मैं तुम्हें, तो ये चीजें ठीक नहीं है बच्चों। तुम्हारे चक्कर में आंसर बता दिया मैंने, कहते मैडम क्या आंसर बता दिया, तुम्हारे चक्कर में आंसर क्या हो गया, इस क्वेश्चन का आंसर हो गया शुगर केन तुम्हारे चक्करों में, ठीक है। मैंने पहले गन्ना आंसर बता दिया, तो कोई बात नहीं, क्वेश्चन देख लो। क्वेश्चन में ये लिखा हुआ है पायरिला किस फसल का कीट है। पायरिला जो होता है एक पेस्ट होता है, ठीक है, और वो किस फसल में होता है, तो पायरिला जो होता है वो शुगर केन में होता है। और आप सभी को पता है कि किसान आंदोलन जारी है, किसान आंदोलन जारी है, तो किसान आंदोलन से रिलेटेड क्वेश्चन भी पढ़ने हैं और फसल से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन भी पढ़ने हैं। तो गन्ने के अंदर जो कीट पाया जाता है जिसे बोलते हैं हम पायरिला, तो इसको याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है, कौन सा कीट पाया जाता है, पायरिला, किसमें, गन्ने की फसल में। जितन मार्च तक है वो कभी भी आ सकता है। हाँ, तो गन्ने के ऊपर पाया जाता है, गन्ने का जो पत्ता होता है ना उसके ऊपर पाया जाता है। गन्ने का जो पत्ता होता है ना, पत्ता जिसको हम लोग कई बार ईख, हमारे यहाँ बोलते हैं ईख, कुबाड़ बोल देते हैं कई बार, ठीक है, इस पे पाया जाता है, ठीक है। आइए, और बच्चों अब आपको एक चीज़ और बता देती हूँ, बहुत अच्छी चीज़ है, जितने भी बच्चे तैयार हैं वो सारे के सारे 10 बजे मॉक टेस्ट दो। All over India mock test होता है, अलग अलग रीजन से अलग अलग जोन से बच्चे टेस्ट देते हैं, मॉक टेस्ट देते हैं। और यहाँ पे पोल देता है, जैसे कौन बनेगा करोड़पति में पोल होता है ना, तो यहाँ पे पोल दिया जाता है और पोल देने के बाद रैंक आती है। अब ये जो टेस्ट होता है, ये जो मॉक टेस्ट होता है, ये मॉक टेस्ट सभी बच्चों के लिए फ्री है, ठीक है। और ये railway कैटेगरी में होगा और Unacademy पे होगा। अगर कोई भी बच्चा रात के 10 बजे का मॉक टेस्ट ना दे पाए तो वो science का जो मॉक टेस्ट है वो एसएससी कैटेगरी में दे सकता है, जो कि शाम के 5 बजे होना है। कब होना है? शाम के 5 बजे होना है। और 8 एम पे करंट अफेयर होती है, 8 एम पे करंट अफेयर होती है। कल से सभी बच्चे करंट अफेयर पढ़े, जिसमें 2020 की करंट अफेयर भी पढ़ाई जा रही है, साथ ही साथ 2021 की तो है ही है, ठीक है। तो इसका बैकअप करवाया जा रहा है। और बाकी जिसको पॉलिटी पढ़नी है वो रात के 9 बजे मुझसे पॉलिटी भी पढ़ सकता है, ठीक है। तो जिन बच्चों ने आज पहली बार क्लास अटेंड की है वो रोज मुझे 12 बजे यूट्यूब पे देख सकते हैं। साथ ही साथ मेरा पूरा नाम है priya chaudhary, priya chaudhary मेरा नाम है, मुझे आप फॉलो कीजिए। फॉलो करने के बाद आपके पास में एक ऑप्शन आएगा मैसेज का, आप मैसेज कर सकते हैं अगर कोई समस्या पढ़ाई के अंदर आ रही है तो। और आप स्पेशल क्लासेस में सी ऑल करना। और आज मैंने क्लास ली थी करंट अफेयर की सुबह 8 बजे, 18 जनवरी, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है 2021, साथ में 2020 का फुल बैकअप आपको दिया जाएगा उसी क्लास के अंदर, ठीक है। ऐसे नहीं दिया जाएगा जनवरी करंट अफेयर, फरवरी करंट अफेयर, पूरे क्लास का, ठीक है। चलिए क्लास खत्म हो गई, पता भी नहीं चला, नहीं पता लगा। और बाकी अगर आप बच्चों ध्यान से सुनो, एक बात और मैं बताती हूँ, जब आप पहली बार Unacademy पे जाते हो ना, तो आप लोगों से क्या पूछा जाता है? जब पहली बार आप Unacademy पे जाते हो, इससे आगे मुझे लगता है ये लास्ट है, हाँ, जब पहली बार आप Unacademy पे जाते हो तो आपसे एक कोड मांगता है, उस कोड को लगाने के बाद आपकी सारी स्पेशल क्लासेस अनलॉक हो जाती है, P R I Y A Priya zero eight. तो मेरी सारी स्पेशल क्लासेस जो सी ऑल में जाके आप फ्री में देख सकते हो वो अनलॉक की जाएगी प्रिया जीरो एट कोड से। एडमिशन लेना चाहते हो तो भी डिस्काउंट मिलेगा, तो यही कोड है। हाँ जी, अगर किसी को कोई दिक्कत हो, मॉक टेस्ट में ज्वाइन कैसे करें? मॉक टेस्ट के लिए आपको Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी, गोल चूज करना पड़ेगा railway या एसएससी, उसके बाद में ही आप, ठीक है, उसके बाद में ही आप देख पाओगे मेरी स्पेशल क्लासेस में मॉक टेस्ट। ये कोड लगाना पड़ेगा, मेरी डेली क्लासेस होती है यहाँ पे, ठीक है। Thank you, bye bye, love you all, जय हिंद, जय भारत।